हेलो दोस्तो पिछले हपते हिंडरबर्ग नाम के रिसर्च कमपनी ने एक रिपोर्ट निकाली जिसमें कि बहुत बड़े और भारी आरोप लगाए गए इंडिया के सबसे अमीर आदमी यानि कि मिश्टर गौतम अडानी पर नतीजा ये हुआ कि इस रिपोर्ट के आने के सर्फ तीन दिन के अन्दर-अंदर पैंसार डिलियन डॉलर का नुकसान हुआ अडानी कंपनीज को जाहिर सी बात है आप जानना चाहेंगे आखिर क्या है इस रिपोर्ट के अंदर लेकिन इससे भी मज़े की बात ये है दोस्तों की हिंडनबर्ग को इतना भरोसा है अपने इस रिपोर्ट पर इन्होंने खुले आम चैलेंज किया है अधानी कमपनीज की लीगल टीम को 24 जनवरी को हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आते ही अधानी ग्रूप ने इसका खंडन कर दिया था हिंडनबर्ग ने जब अपने रिपोर्ट जारी की थी तब कहां था कि कॉर्परेट इतिहास अब अधानी को तो आप सब कोई जानते ही होंगे एटलिस इंडिया में लेकिन हिंडनबर्ग रिसर्च कमपनी को आप लोगों ने पहली बार सुना होगा तो इस कमपनी की बारे में थोड़ा जान लेते हैं इस कमपनी के अस्थापना करी गई थी साल 2017 में नेथन नेट एंडरेसन नाम के एक आदमी के द्वारा हिंडनबर्ग कमपनी का काम है फाइनेंशर रिसर्च करना और ऐसे कमपनीयों को एक्सपोज करना जिन्होंने फ्रॉड किया हो या मनी लॉंडरिंग वगेरे जिसी काम करती हो अब आईए इस रिपोर्ट को थोड़ा गहराई से देखते हैं 106 पेच की ये रिपोर्ट है ये इस रिपोर्ट का टाइटर है अडानी ग्रूप मतलब इनकी जाई में कॉर्परेट इतिहास का यहां पर सबसे बड़ा फ्रॉड हो रहा है Hidden Bank Research Company का कहना है कि इन्होंने दो साल से भी ज़्यादा लगाए है इस रिपोर्ट को बनाने में इन्होंने अडानी ग्रूप से बहुत सारे ऐलिगेशन लगाए हैं जैसे Money Laundering, Stock Manipulating, Accounting Fraud, Corruption, Offshore Sales Company बनाई जाना उनका कहना है कि अडानी Companies के बहुत सारे Family Members जो की अडानी Groups के अलग-अलग Companies के डिरेक्टर हैं उन्होंने वीदियोसों में बहुत सारे Sales Company यानि की वैसी Company जिसका कोई नाम निसान नहीं है वो सिर्फ कागजों पे हैं उनको चला के Fraud कर रहे हैं ऐसे ही बहुत सारे Example दे रखे हैं इन्होंने अपने Report में आप जाके देख सकते हैं उनकी Official Website पे ये कहते हैं अगर गौतम अडानी गलत नहीं है तो वे उनके 88 सवालों का जवाब दे सकते हैं अब देखते हैं अडानी Groups ने इनके Response में क्या कहा है पहला Response सताई जन्वरी को आता है जिसका Title था Miss of Short Seller जिसमें कहा गया ये कमपनी अडानी Groups पे बहुत गलत Allegation लगा रही है हमारे सारे काम Legal होते हैं और सारी कमपनीयों को गिरिन चिट मिली हुई है हमारी सरकार के द्वारा फिर उस्टे दो दिन पहले यानी 25 जन्वरी को अडानी Groups के CFO ने एक बयान दिया जिसमें कहा गया कि ये सौट चलर कमपनी का मकसद अडानी Groups की रेपोटेशन को खराब करना है अब बात करते हैं आखे हिंडरबर्ग विसरच कमपनी को इतना confidence कैसे है तो उनकी हिस्ट्री को देखते हैं उन्होंने पिछले 5 साल में सुला कमपनी को टार्गेट किया है जिसमें सो उनका सक्सेस रेट 90% से भी जादा है इसलिए इस कमपनी को अपने इस रिपोर्ट को बहुत भरोसा है चलिए अब जानते हैं इससे किसका जादर नुकसान होगा अगर ये एलिगेशन जो अडानी Groups पे लगाए गये हैं वो सही हुए तो हिंडर बर्ग कमपनी को बहुत फाइदा होगा और अगर गलत हुए तो अडानी को फाइदा होगा क्योंकि इससे अडानी को वर्ल्ड वाइड प्रपालेटी भी मिलेगी अब जानते हैं हिंडर बर्ग को इस काम से क्या फाइदा होता है ये जो कमपनी है इनका में काम है सौर्ट सेलिंग करना जिसका मतलब है ये वहाँ पैसा लगाती है जहां कमपनी का स्टॉक गिरता है सीधे सब्दों में कहें तो ये कमपनी की वैलिशन गिराना चाहती है और वहाँ पे इनको बहुत ही फाइदा होता है कई लिगों का कहना ये भी है कि अडानी का जुक्सान इंडिया के जीडीपी पे बहुत भारी पड़ेगा पर ऐसा नहीं है अडानी कमपनी से इंडिया को जीडीपी में हैल्प तो मिलती है पर इतना भी नहीं कि हमारी जीडीपी गिरने लगे तो दोस्तों आपको क्या लगता है किसकी जीत होगी कॉमेंट में बताए और अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें